Hello students, welcome back to my YouTube channel The Knowledge Nukkad. Now we are going to start our exercise number 1.2 from the chapter Knowing Our Number of class 6. तो इसमें हम करेंगे कुछ क्वेश्चंस जो कि बेस्ड हैं, जो हमने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ा है उस पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस हैं। तो हमारा क्वेश्चन नंबर 1 है, A book exhibition was held for 4 days in a school. एक स्कूल में एक बुक का एग्जीबिशन लगा था जो कि कितने दिन के लिए था? 4 डेज के लिए था। The number of tickets sold at the counter on the first, second, third and final day was respectively. तो जो first, second, third and final day वो थे, रेस्पेक्टिवली का मतलब है यहाँ पे कि जो फर्स्ट डे टिकट सोल्ड हुए वो थे 1094, सेकंड डे जो सोल्ड हुए वो थे 1812, थर्ड डे जो हुए वो थे 2050 एंड फाइनल डे जो टिकट सोल्ड हुए वो थे 2751। तो हमको निकालना क्या है? Find the total number of ticket sold on all the 4 day. तो 4 दिन में टोटल कितने टिकट सोल्ड हुए ये हमको इसमें निकालना है। तो इसको हम कैसे करेंगे? तो सबसे पहले हम निकाल लेते हैं इसमें ticket sold on first day. Ticket sold on first day is 1094, ठीक है। Ticket sold on second day is 1812। Ticket sold on third day is 2050। Ticket sold on final day is 2751। तो ये 4 दिन में टिकट सोल्ड हुए। तो हमको क्या निकालना है? टोटल टिकट कितने सोल्ड हुए, क्या निकालना है? टोटल टिकट। तो टोटल निकालने के लिए आपको पता है कि हम हमेशा क्या करते हैं, एडिशन करते हैं। तो अब हम इनको सबको ऐड कर देंगे। तो ऐड करेंगे तो क्या आएगा? 4 6 7 5 5 10 11 11 9 20 7 2 9 9 8 17 2 2 4 4 2 6 प्लस 1 7। तो जो टोटल टिकट सोल्ड हुए वो कितने हुए? टोटल टिकट हुए 7707 tickets. तो ये हो गया हमारा answer of question number 1। Now let's move on to question number 2। Shekhar is a famous cricket player. Shekhar क्या है? एक फेमस cricket player है। He has so far scored 6,980 runs in test match. और उसने test match में कितने रन बनाए?
980 रन बनाए। He wishes to complete 10,000 run, और उसको क्या करना है, अपने 10,000 रन को कंप्लीट करना है। तो how many more runs does he need, तो उसको कितने रन और बनाने पड़ेंगे। तो अगर इस तरह का कोई क्वेश्चन आता है कि कितने रन बनाने पड़ेंगे, इतने वो बना चुका है, इतने उसको बनाने पड़ेंगे, इतने रुपए आपके पास हैं तो उसके पास कितने रुपए बचे, तो इसके जो क्वेश्चंस होते हैं उनमें हम सब्ट्रैक्शन करते हैं। He scored runs equal to 6980, इतने रन वो बना चुका है और उसको बनाने कितने हैं, 10,000 रन उसको बनाने हैं। तो, तो मोर रन्स टू कंप्लीट कितने चाहिए उसको, 10,000 में से हम क्या करेंगे, 6980 को क्या कर देंगे, माइनस कर देंगे, तो हमारा आंसर जाएगा 0 में से 0 2, यहाँ पे क्या बचा फिर 9, 9 में से 9 गया तो 0 और 9 में से 6 गया तो 3। तो, तो उसको कितने रन और चाहिए, 3020। तो more runs to complete how many, 3020 run अगर वो और बना लेता है तो उसके 10,000 रन्स जो हैं वो कंप्लीट हो जाएंगे। तो हमारा आंसर क्या हो गया, 3020। Now let's move forward to our question number 3, that is in an election the successful candidate registered 5,77,500 votes. तो किसी इलेक्शन में क्या था कि एक सक्सेसफुल कैंडिडेट ने कितने वोट्स रजिस्टर किए, यानी कि उसको कितने वोट्स मिले, 5,77,500 votes उसको मिले। एंड his nearest rival, और उसके जो जस्ट बाद वाला था उसको कितने मिले, 3,48,700 वोट उसने सिक्योर किए। By what margin did the successful candidate win the election. तो जो, तो जहाँ पे भी ये वर्ड आता है मार्जिन, तो इसका मतलब आप समझो कि वहाँ पे हमको क्या निकालना है, सब्ट्रैक्शन निकालना है। तो इस क्वेश्चन को हम कैसे करेंगे, votes registered by successful candidate is 5,77,500। Votes secured by nearest rival is 3,48,700। और हमको क्या निकालना है, मार्जिन निकालना है। तो सक्सेसफुल कैंडिडेट जो है वो कितने मार्जिन से जीता, तो, तो margin between successful and nearest rival is, तो हम क्या करेंगे, इसको माइनस कर देंगे। 500 को किससे माइनस कर दें, 3,48,700 से। तो हमको क्या आंसर मिलेगा, 0 में से 0 गया तो 0, 0, 15 में से 7 गए तो 8, 16 में से गए तो 8, फिर सिक्स, 6 में से 4 गए तो 2, 5 में से 3 गए तो 2, तो 2,28,800 वोट से वो जीता। तो ये आया हमारा आंसर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Kirti book store sold books worth rupees two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one in the first week of June. जून के first week में कीर्ति बुक स्टोर ने कितनी रुपए की बुक्स को सोल्ड किया? First वीक में कितने रुपए की बुक्स को सोल्ड किया है? Two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one and books worth rupees four lakh seven hundred sixty eight in the second week of the month. और, और उसी मंथ के सेकेंड वीक में उन्होंने four lakh seven hundred sixty eight rupees की बुक्स को सोल्ड किया है। तो how many much was the sale for the two weeks together? तो दोनों वीक को मिलाकर उन्होंने टोटल कितने रुपए की बुक्स को सोल्ड किया? In which week was the sale greater and by how much? और किस वीक में सेल ज़्यादा थी और कितनी ज़्यादा थी? अब कितनी ज़्यादा थी तो इसका मतलब हमको क्या निकालना है, इसमें सब्ट्रैक्शन करना पड़ेगा। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं books sold in first week equal to two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one. Books sold in second week equal to four lakh seven hundred sixty eight rupees. तो how much was sale for the two weeks together? Books sold together in rupees कितनी? Two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one को हम क्या करेंगे, four lakh seven hundred sixty eight से क्या कर देंगे, ऐड कर देंगे। Eight plus one nine, nine plus six fifteen, eight plus seven fifteen sixteen, five plus one six eight and six. तो कितना आ गया, six lakh eighty six thousand six hundred fifty nine rupees books sold की। अब हमको निकालना है कि in which week was the sales greater and by how much. तो ज़्यादा रुपए की बुक किस वीक में सोल्ड हुई? ऑब्वियस सी बात है सेकंड वीक में, second week of the of June. तो जून के सेकंड वीक में ज़्यादा बुक्स सोल्ड हुई। अब कितनी सोल्ड हुई तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। कितनी हुई, अब कितनी के लिए हमको क्या करना पड़ेगा, सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो four lakh seven hundred sixty eight में से हम क्या करेंगे, two lakh eighty five thousand eight hundred ninety one को माइनस कर देंगे। तो हमारा क्या आएगा, एट में से वन गया तो सेवन, सिक्सटीन में से नाइन गए तो कितने बचेंगे सेवन, सिक्सटीन में से एट गए तो सिक्स, नाइन में से फाइव गए तो फोर, नाइन में नाइन में से एट गया तो वन, और यहाँ पे थ्री में से टू गए तो वन। तो कितनी ज़्यादा बुक सोल्ड हुई, one lakh fourteen thousand six hundred seventy seven रुपये की बुक एक्स्ट्रा सोल्ड हुई देन द first week. तो ये हो गया हमारा आंसर।